साल था 2020 और क्षेत्र था गलवान घाटी। दुश्मन सेना भारतीय सेना पर आंख गड़ाकर बैठी थी। भारत के क्षेत्र में घुसना कितना महंगा चीनी सेना को पड़ा, ये वो चीन अच्छे से जानता है, क्योंकि चीन को सैन्य स्तर पर बड़ा नुकसान झेलना पड़ा था। नमस्कार, वंदे भारत, भारत तक देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं सांची त्यागी। अब इसी गलवान क्षेत्र को लेकर लद्दाख में तनाव को देखते हुए बड़ी जानकारी मिल रही है। लगातार पांचवी बार सर्दियों से पहले भारतीय सेना ने अपनी पोजीशनिंग में बदलाव करने को लेकर बड़ी तैयारी कर ली है। सर्दियों का मौसम आ रहा है और ऐसे मौसम का फायदा दुश्मन ना उठा ले, इसे ध्यान में रखते हुए भारतीय सेना ने बड़ी तैयारी कर ली है। अपनी पोजीशनिंग में बदलाव करते हुए तमाम साधन और संसाधन के साथ इस समय भारतीय सेना तैयारियों में जुट चुकी है और LAC का रुख कर रही है। LAC पर पिछले पांच सालों में हमने सैन्य स्तर पर बड़ी तैनाती देखी है। हथियारों की भी तैनाती की गई, भारी भरकम हथियार इस समय LAC पर मौजूद है। चीन की किसी भी हरकत का जवाब देने के लिए भारतीय सेना तैयार है, वो भी ऐसे वक्त पर जब भारत और चीन बातचीत से मामले को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं। वैश्विक स्तर पर दुनिया जानती है कि लद्दाख में तनाव को कम करने के लिए और LAC के मुद्दों को लेकर दोनों देशों के बीच बातचीत चल रही है। अभी हाल ही में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने चीन के विदेश मंत्री वांग यी से LAC के मुद्दों को लेकर बातचीत की थी। लद्दाख में जो स्थिति उत्पन्न हुई है उससे निपटने के लिए 30 से 31 दौर की बातचीत हो भी चुकी है, उसकी भी समीक्षा की गई। अब आगे और बातचीत होनी बाकी है, जिसे लेकर दोनों देश अपने स्तर पर बात कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त तनाव का सबसे बड़ा विषय दोनों देशों की सेनाएं हैं। पिछले पांच सालों में भारतीय सेना ने अतिरिक्त तैनाती की है। भारतीय सेना की तरफ से जो पोजीशंस ली गई हैं उसे देखकर चीन खौफ में है और यही कारण है कि भारत के साथ बातचीत की कोशिशों में जुटा है। दोनों सेनाओं की तरफ से इसे लेकर सैन्य स्तर पर कोशिशें जारी हैं, लेकिन तैयारियां कम नहीं हैं। एक तरफ बातचीत और दूसरी तरफ भारी भरकम हथियारों के साथ अतिरिक्त सेना की तैनाती बता रहा है कि कोई भी लापरवाही सैन्य स्तर पर भारत नहीं बरतना चाहता। जानकारी के मुताबिक भारतीय सेना फिलहाल गर्मियों की स्थिति से सर्दियों की स्थिति में परिवर्तन को लेकर तैयारियों में जुट चुका है। शीतकालीन स्टॉकिंग के लिए तैयारियां हो रही हैं। अब जनरल उपेंद्र द्विवेदी और सेना की सात कमानों के कमांडर इन चीफ भी 9 से 10 अक्टूबर को सिक्किम के गंगटोक में परिचालन स्थिति की समीक्षा करेंगे। अब ये जो सर्दियों को लेकर बदलाव होने वाले हैं, ये सिर्फ लद्दाख तक सीमित नहीं है, ये पूरे LAC पर होगा, यानी लद्दाख से Arunachal Pradesh तक। कोशिश यही है कि LAC पर पूरी तरीके से भारतीय सेना की पोजीशनिंग इतनी मजबूत हो कि सर्दियों का फायदा चीनी सैनिक ना उठा सके। हालांकि दोनों देशों के बीच विवाद को लेकर बातचीत जारी है। हाल ही में भारतीय विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने अपने एक बयान में कहा था कि लद्दाख में सैन्य स्तर पर जो गलवान में घटा उसे लेकर दोनों देशों के बीच बातचीत जारी है, जिसे लेकर पिछहत्तर फीसदी मामला सुलझ भी चुका है। लेकिन सेना की पोजीशनिंग को लेकर के चिंता अभी दोनों तरफ बनी हुई है, क्योंकि अभी डी एस्केलेशन का मुद्दा बाकी है। सीमा पर पचास-पचास हजार सैनिकों का बहुत ज्यादा करीब आ जाना और ये सैन्य तैनाती बताती है कि चिंता करने की जरूरत बिल्कुल है। यही कारण है कि अब इस स्तर पर बातचीत होनी बाकी है, जिसे लेकर आगे कई और दौर की बातचीत होंगी। लेकिन उससे पहले किसी भी तरीके की लापरवाही सेना नहीं बरतना चाहती, नतीजन बदलाव किए गए। कैसी लगी रिपोर्ट कमेंट करके बताइए। जय हिंद।